पुलिस कस्टडी में दूल्हे की मौत से मचा हड़कंप। जी हाँ, गुना में हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जिससे हड़कंप मच गया है। घर में शादी की तैयारियां चल रही थीं, तभी उस घर में पुलिस आ धमकी और दूल्हे को गिरफ्तार कर लिया। अब शादी वाले घर में मातम पसरा हुआ है, चूंकि पुलिस कस्टडी में दूल्हे की मौत हो गई है। दरअसल पुलिस देवा पारदी नाम के युवक से डकैती के मामले में पूछताछ कर रही थी, तभी युवक की मौत हो गई। पुलिस कस्टडी में हुई मौत के मामले में परिजनों का आरोप है कि म्याना थाने के टीआई संजीत मावई ने देवा पारदी को थर्ड डिग्री टॉर्चर किया, जिससे मौत हुई है। परिजनों ने थाना प्रभारी संजीत मावई व एएसआई उत्तम सिंह पर एफआईआर दर्ज करने की मांग की है। मध्य प्रदेश के युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी। जी हां, मध्य प्रदेश के युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी आई है। प्रदेश के मुखिया CM मोहन यादव ने रविवार को इंदौर एमपी में एक नई शुरुआत कर दी है, जिसका सीधा लाभ एमपी की युवा पीढ़ी को होगा। गृहमंत्री अमित शाह की मौजूदगी में मध्य प्रदेश के पचपन जिलों में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ हुआ है। एमपी के युवाओं की शिक्षा, करियर और रोजगार के लिहाज से पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस को मील का पत्थर माना जा रहा है, जिससे आने वाले पीढ़ी को बहुत लाभ होने वाला है। एमपी में शिक्षकों के 9000 पदों पर होगी भर्तियां। मध्य प्रदेश में सरकारी नौकरी की तैयारी करने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी है। एमपी में विभिन्न विभागों में 11000 पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें 9000 टीचर्स के पद भी शामिल हैं। कर्मचारी चयन मंडल ने एग्जाम का कैलेंडर तैयार कर लिया है, जल्द ही इसका नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। जानकारी के मुताबिक इन पदों में से पच्चीस प्रतिशत पद अतिथि शिक्षकों के लिए आरक्षित रहेंगे और अन्य आरक्षण नियमानुसार लागू होंगे। किसानों के साथ जीतू पटवारी ने खोल दिया मोहन सरकार के खिलाफ मोर्चा। सीहोर जिले के आष्टा क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा एथेन क्रैकर प्लांट लगाया जा रहा है, लेकिन इसे लेकर आष्टा के किसानों ने मोर्चा खोल दिया है। दरअसल इस परियोजना को मंजूरी मिलने के बाद से ही क्षेत्र के किसान अपनी जमीन के अधिग्रहण को लेकर लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी बीच कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने रविवार को किसानों के बीच पहुंचे, जहां उन्होंने किसानों से बातचीत की और जीतू पटवारी ने किसानों को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस आपके साथ है। हाल ही में हुए उपचुनाव का परिणाम भी बीजेपी के पक्ष में आया। उसके बाद गृहमंत्री अमित शाह भी मध्य प्रदेश आ गए और गृह मंत्री अमित शाह सीएम मोहन को लेकर संकेत भी दे दिए हैं। अमित शाह ने इंदौर में मोहन यादव को लेकर कहा, मोहन जी के जीतने के बाद मध्य प्रदेश में कई सारे विकास की शुरुआत हुई। इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एजुकेशन हो या आर्थिक स्थिरता लानी हो, अभी अभी मोहन जी ने तीन लाख पैंसठ हजार करोड़ का बजट रखा, जो अब तक का मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा बजट है, जो विकास और किसान दोनों के बीच में संतुलन लाता है। एमपी में भारी बारिश के चलते फट रहे हैं बादल। मध्य प्रदेश के खरगोन में झमाझम बारिश के चलते बांकुर नदी में बाढ़ आ गई। अचानक आई बाढ़ से नगर पालिका का टैंकर बह गया। इतनी बड़ी बारिश के कारण लोगों को खासी दिक्कत उठाना पड़ रही है। खरगोन जिले में रविवार से शुरू हुई बारिश सोमवार को भी जारी रही है। रूपारेल नदी में आई बाढ़ से खंडवा झिरन्या रोड दो घंटे के लिए बंद करना पड़ा, जिससे आवाजाही में खासी परेशानी आई। बता दें कि मालवांचल के साथ ही साथ पूरे प्रदेश में बारिश का कहर जारी है।
एमपी में नहीं थम रहा बाघों की मौत का सिलसिला। देश के टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश में बाघों की मौतों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। एक के बाद एक बाघ की मौत की खबरें सामने आ रही हैं। अब भोपाल से सटे रायसेन जिले में रातापानी टाइगर रिजर्व के चिकलोद रेंज में एक बाघ का शव मिला है। वन विभाग की टीम ने बाघ का पोस्टमार्टम करवाने के लिए वन विहार और स्थानीय डॉक्टर्स की टीम को बुलाया है। पोस्टमार्टम के बाद ही बाघ की मौत खुलासा होगा कि आखिर उसकी मौत कैसे हुई। पढ़ाई से कुछ नहीं होगा, पंचर की दुकान से घर चलेगा। जी हाँ, बीजेपी विधायक ने युवाओं को दी अजीबोगरीब नसीहत दे रहे हैं। बीजेपी विधायक पन्नालाल शाक्य का एक अजीब गरीब बयान सामने आया है। इस बार उन्होंने कह दिया कि कॉलेज की डिग्री से कुछ नहीं होने वाला, पंचर की दुकान खोल लेना, उससे जीवनयापन तो चल ही जाएगा। अब विधायक जी का ये बयान सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बन गया है। प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस कार्यक्रम के दौरान पन्नालाल शाक्य ने मंच से ये बयान दिया है। रुक जाना नहीं, दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट को लेकर आया बड़ा अपडेट। मध्य प्रदेश में जल्द ही कक्षा दस और कक्षा बारह के लिए एमपी बोर्ड रुक जाना नहीं परीक्षा के परिणाम घोषित किए जा सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Madhya Pradesh state open school जल्द ही रिजल्ट घोषित कर सकता है। ऐसा माना जा रहा है कि इस सप्ताह के अंदर इस परीक्षा का रिजल्ट सामने आ जाएगा। जानकारी के मुताबिक इस साल इस परीक्षा में प्रदेश के लगभग दो लाख पचपन हजार छात्र इस परीक्षा में शामिल हुए थे, जो अब अपने परिणाम का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। खंडवा से बीजेपी विधायक कंचन तनवे ने जिस कॉलेज का उद्घाटन किया, उसी में पहुंच गई परीक्षा देने। जी हां, ऐसा अक्सर कम ही होता है कि किसी हॉस्पिटल या कॉलेज का कोई जनप्रतिनिधि फीता काटे और फिर उसका उपयोग भी सबसे पहले वही करे। खंडवा में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का फीता काटकर लोकार्पण खंडवा विधायक श्रीमती कंचन तनवे ने किया और फिर एक स्टूडेंट की तरह अनुशासित होकर वो परीक्षा कक्ष में बीएसडब्ल्यू की परीक्षा देने भी पहुंच गई। अब उनके विधायक से विद्यार्थी बनने की हर ओर चर्चा हो रही है। दरअसल खंडवा विधायक कंचन तनवे का ग्रेजुएशन अधूरा ही था, लेकिन राजनीति में आने के बाद उन्हें लगा कि ग्रेजुएट होना जरूरी है, इसलिए उन्होंने बैचलर और सोशल वर्क के डिग्री कोर्स में परीक्षा देने का निर्णय लिया।